स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। मैं हूं अभी वर्सोवा में और आज जा रहे हैं Aksa Beach. तो चलते हैं, देखेंगे क्या क्या है Aksa Beach में। तो घर से निकल के अब हम आ गए हैं वर्सोवा जेटी पे और यहाँ से बोट लेंगे जो फेरी चलती है और उससे चलेंगे Madh Island और वहाँ से बस लेके सीधे चलेंगे Aksa Beach. हाँ जी, तो आप वर्सोवा जेटी से सिर्फ पाँच रुपए का टिकट लेके Madh Island आ सकते हैं। आप देख सकते हैं इस फेरी को। तो ये इस तरफ जो फेरी चलती है, अभी आप ये जो देख रहे हैं, इसमें आप दस रुपए की टिकट है वो लेकर सेम यात्रा कर सकते हैं। हाँ जी, तो अभी आ गए Madh Island जेटी पार करके। और जेटी पार करने का एक सिस्टम है कि अगर आप वर्सोवा की तरफ से आएंगे तो आपको वहाँ पे टिकट नहीं लेना पड़ेगा। जब आप यहाँ मड जेटी पे बाहर निकलेंगे तब आपको पे करना है और वो आपको एक पर्ची दे देंगे टिकट का। बट जाते वक्त उल्टा होता है, पहले आपको टिकट लेना होगा और तब आप जाएंगे। तो अभी यहाँ आ गए हैं और यहाँ से बस लेंगे और फिर चलेंगे Aksa Beach. तो ये बस आ गई है, यही लेके जाएगी हमें Aksa Beach. यहाँ से बहुत अच्छी सुविधा है बस की। हाँ जी, तो बस के अंदर बैठ गए हैं। अभी देखते हैं इसका टिकट प्राइस क्या है। मड जेटी से आप बस लेंगे तो सिर्फ तेरह रुपये का किराया लगेगा और आप Aksa Beach पहुंच जाएंगे। <laughs> रास्ता जो है ना बहुत ऊबर खाबड़ है, तो आप हिचकोले खाते हुए जाएंगे Aksa Beach तक। तो बस से उतर गए और अब आ गए हैं ये Aksa chaupati जो बस स्टॉप है। अब यहाँ से टहलते हुए जा रहे हैं Aksa Beach की तरफ और वहाँ पे जाके देखते हैं कैसी रौनक है इस beach की। वैसे कहते हैं कि ये बहुत ही फेमस beach है, एक गाना भी है ना।
तुझे Aksa Beach घुमा दूं, आ चलती क्या, चाचा की चाय पिला दूं, आ चलती क्या।
हाँ जी, तो यही है Aksa Beach का रास्ता और यहाँ है Aksa Beach. तो फटाफट चलते हैं। Aksa Beach आते ही आपको यहाँ पे बहुत सारी दुकानें भी दिखेंगी जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा, जहाँ आप बहुत सारी चीज़ें खरीद भी सकते हैं। तो स्वागत है आप सभी का Aksa Beach पे। यहाँ पे खाने पीने की बहुत सारी दुकानें हैं भर भर के। आप देखिए हमारे आगे पीछे कम से कम दो सौ दुकानें होंगी। और चलिए अभी यहाँ के माहौल को एंजॉय करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। क्या नज़ारे हैं प्रकृति के बिल्कुल पास। अब फील तो अच्छा आ रहा होगा ना, एकदम जन्नत है। आप जब भी आएंगे यहाँ तो ना ही आपका पैसा वेस्ट होगा ना ही टाइम। इधर समंदर और इधर पत्थर। आप यहाँ भी आ सकते हैं इन पत्थरों पे घूमने के लिए, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये। चलिए आपको एक फन फैक्ट बताते हैं Aksa Beach के बारे में। Aksa Beach को Mumbai का सबसे क्लीनेस्ट beach कहा जाता है। यहाँ पे क्राउड बहुत कम रहता है और यहाँ पे जो लोग घूमने के लिए आते हैं वो इस तरफ beach पे आते हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं जो लोग घूमने आए हैं, बट प्रेमी जोड़े जो हैं वो इस तरफ के लिए आते हैं <laughs> जंगलों के लिए। चलिए अब आप लोगों को यहाँ का सनसेट भी दिखाएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहिए और वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ अभी आपकी सपोर्ट की हमें बहुत आवश्यकता है।
तो कैसा लगा Aksa Beach घूम के? अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आप सबसे फिर एक नई वीडियो में।